हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says the migration of thousands of birds in Keoladeo National Park is. तो हमसे ये पूछा गया है जो माइग्रेशन होता है थाउजेंड बर्ड्स का Keoladeo National Park में वो कैसे होता है। तो अगर हम बात करें नेशनल पार्क Keoladeo की, Keoladeo की, तो ये कहाँ पे है? ये राजस्थान में है, राजस्थान में। तो यहाँ क्या होता है कि यहाँ साइबेरिया से, साइबेरिया से बहुत सारे बर्ड, उन्हें हम क्या बोलते हैं, साइबेरियन बर्ड्स बोलते हैं, जो कि साइबेरिया से कहाँ आते हैं, राजस्थान आते हैं, राजस्थान आते हैं ड्यूरिंग विंटर्स। तो यहाँ विंटर्स बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर चला जाता है, साइबेरिया में जो विंटर्स होते हैं उनमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो हो जाता है, तो वो सर्वाइव नहीं कर पाते, इसलिए वो क्या करते हैं उस पर्टिकुलर सीज़न में वो राजस्थान आ जाते हैं जहाँ की टेम्परेचर बहुत प्लीजेंट होता है, वो सर्वाइव कर लेते हैं और विंटर्स भी बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वैसे नहीं होते कि जहाँ पे बहुत लो टेम्परेचर चले जाए, सर्वाइवेबल विंटर्स होते हैं यहाँ पर राजस्थान में। तो अब यहाँ पर हमसे पूछा गया है नेशनल पार्क में क्या होता है माइग्रेशन जब होता है तो, तो बर्ड्स जो हैं वो साइबेरिया से राजस्थान आती हैं ड्यूरिंग विंटर, तो ये बिल्कुल ठीक दिया हुआ है। यहाँ दिया हुआ है Rajasthan to Siberia during winter, तो राजस्थान से साइबेरिया विंटर्स में नहीं जाती, यहाँ कब जाती हैं, जब समर आ जाता है, जब समर आ जाता है। यहाँ पर कब आती हैं, जब विंटर आता है। ये गलत हो जाएगा। फ्रॉम ट्रॉपिक्स टू पोल, तो ये गलत हो जाएगा, ट्रॉपिक्स से पोल की तरफ नहीं आ रही हैं। Both B and C, both B and C correct answer नहीं है बच्चों। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number A is your right answer बच्चों। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया हो। Thank you, all the best.